Chhattisgarh की तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं हूं लीना। आइए देखते हैं आज की सुर्खियां। भाजपा का धर्मांतरण के खिलाफ जंगी प्रदर्शन, धर्मांतरण रोकने और लोगों की घर वापसी का किया ऐलान। कम वैक्सीनेशन को लेकर सिंहदेव का बयान, कहा अगर ऐसा ही रहा तो 100% टीके में लगेंगे एक वर्ष। और छत्तीसगढ़ सरकार ने प्रदेश की पहली फिल्म नीति की जारी, 25% मिलेगी सब्सिडी। अब देखते हैं खबर विस्तार से। भारतीय जनता पार्टी ने धर्मांतरण को लेकर राजधानी रायपुर के बूढ़ापारा में धरना प्रदर्शन किया। इसके बाद बड़ी संख्या में भाजपा के लोग पुरानी बस्ती थाने का घेराव करने निकले, मगर पुलिस ने उन्हें रास्ते में ही रोक दिया। इस तरह रोके जाने को भाजपा नेताओं ने जमकर अपनी भड़ास निकाली। भाजपा ने पुरानी बस्ती थाने में आवेदन देकर धर्मांतरण करने वालों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की मांग की थी, मगर कोई एफआईआर दर्ज नहीं हुआ, जिसके विरोध में ये धरना प्रदर्शन किया गया। इसमें बड़ी संख्या में भाजपा के प्रमुख नेता शामिल हुए। इस धरने के बाद सैकड़ों की संख्या में भाजपा के नेता और कार्यकर्ता पुरानी बस्ती थाने के ओर निकले, मगर रास्ते में बैरिकेडिंग करते हुए सैकड़ों की संख्या में मौजूद पुलिस बल ने इन्हें बीच में ही रोक दिया। इस दौरान पुलिस की भाजपा कार्यकर्ताओं से जमकर धक्का मुक्की हुई। बीच रास्ते में ही रोके जाने पर भाजपा नेताओं ने जमकर विरोध किया। पूर्व मंत्री और विधायक बृजमोहन अग्रवाल ने कहा कि अब कोई भी हमारे धर्म पर अतिक्रमण का प्रयास करेगा तो उसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। पूर्व मंत्री और भाजपा प्रवक्ता राजेश मूणत ने कहा है कि आज कुमार दिलीप सिंह जुदेव को याद करने का समय है। अब हम न केवल धर्मांतरण रोकेंगे बल्कि अपने भटके भाइयों को भी वापस लाएंगे। धरना और घेराव का नेतृत्व करते हुए भाजपा जिला अध्यक्ष श्रीचंद सुंदरानी ने सवाल उठाया कि किस गुप्त एजेंट से ये सरकार धर्मांतरण को बढ़ावा दे रही है। भाजपा ने इस मौके पर ऐलान किया है कि वो धर्मांतरण को लेकर बहुत जल्दी धर्म संसद बुलाकर इस आंदोलन को विस्तार देगी। भाजपा प्रत्येक गणेश उत्सव, दुर्गोत्सव सहित सभी सामाजिक मंच तक पहुंचाकर इसके खिलाफ जनजागरण अभियान चलाएगी। Bureau report, DB live news. Chhattisgarh के स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव का कहना है कि राज्य को 100% टीकाकरण के लिए अभी 2.5 करोड़ डोज की जरूरत है, मगर केंद्र जिस तरह से कम मात्रा में वैक्सीन भेज रहा है उससे सभी लोगों को वैक्सीन लगने में पूरा एक साल लग जाएगा। स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव ने ये जानकारी 100% वैक्सीनेशन के लिए मोर जिम्मेदारी नामक अभियान की शुरुआत करते हुए कही। ये अभियान यूनिसेफ और एकता परिषद द्वारा राज्य के 20 आदिवासी बाहुल्य जिलों में चलाया जाएगा। इसके लिए तैयार रथ को रवाना करने से पूर्व स्वास्थ्य मंत्री ने वैक्सीनेशन को लेकर अनेक महत्वपूर्ण जानकारियां दी। उन्होंने बताया कि कोरोना के 100% वैक्सीनेशन के लिए 4 करोड़ डोज लगने हैं और इनमें से अब तक केवल 1.5 करोड़ डोज ही लग सके हैं।
1 करोड़ 40 लाख 50 लाख के अंदर डोज लगे हैं, पहला दूसरा डोज मिला के 1 करोड़ 50 लाख के आसपास। कितना लगना शेष है? 2 करोड़ 50 लाख। आपको वैक्सीन कितनी मिल रही है? अगर 20 लाख वैक्सीन मिलती है तो 12.5 महीने लगेंगे। जो बात आ रही ना वैक्सीनेशन कैसे करना, अगर आपको 35.5 या 40 लाख डोज मिलते हैं और आपको 2 करोड़ 40 लाख लोगों को लगाना है तो कितना समय लगेगा? 6 महीने। आप चाहो तो किसी को अपने गांव को पकड़ के 100% करा सकते हो, लेकिन छत्तीसगढ़ को नहीं करा सकते क्योंकि आपको वैक्सीन उतनी ही मिलेगी। रायगढ़ ने कर लिया 100%, मैं उससे सहमत नहीं हूं।
टीएस सिंहदेव ने बताया कि अगर बीते महीनों की तरह केवल 20 लाख डोज ही हर माह मिलते रहे तो 100% वैक्सीनेशन के लिए साल भर लग जाएंगे।
प्रयास ये होना चाहिए कि जो ज्यादा वल्नरेबल एरिया है, जो ज्यादा संक्रमण से प्रभावित होने का एरिया है, उसको पहले पकड़िए। मेरी सलाह है कि आपके 600 गांव भी इनमें से जहां आपको दिखेगा कि सबसे ज्यादा या तो संक्रमण के केस दिखे हैं कि इस गांव में 1, 2, 5, 10 आए हैं, वो ऐसी जगह जाते होंगे। ट्राइबल एरिया रहा है, आपने ट्राइबल एरिया क्योंकि पकड़ा है, अभी तक जो रिकॉर्ड है ट्राइबल एरिया में संक्रमण कम पहुंचा है।
गौरतलब है कि छत्तीसगढ़ में वैक्सीनेशन का आंकड़ा कम होता जा रहा है। ऐसा केंद्र सरकार द्वारा टीके की मात्रा कम उपलब्ध कराए जाने के चलते हो रहा है। स्वास्थ्य मंत्री ने पड़ोस के राज्यों में ज्यादा और उसके मुकाबले छत्तीसगढ़ को काफी कम टीका मुहैया कराए जाने का आरोप लगाया है। Bureau report, DB live news. Chhattisgarh सरकार ने प्रदेश की पहली फिल्म नीति जारी कर दी है। इसके तहत सरकार ने फिल्म और टीवी इंडस्ट्रीज के विकास के लिए सब्सिडी की घोषणा की है। तय हुआ है कि छत्तीसगढ़ में बनी छत्तीसगढ़ी फिल्मों पर सरकार 33% सब्सिडी देगी। दूसरी भाषाओं की फिल्म भी यहाँ के लोकेशन पर बनती है तो 25% सब्सिडी मिलेगी। फिल्म नीति में सिनेमा हॉल संस्कृति को बढ़ावा देने की भी कोशिश है। सिंगल स्क्रीन और मल्टी स्क्रीन किसी भी तरह के सिनेमा हॉल खोलने पर सरकार मदद देगी। वहीं नवा रायपुर में फिल्म सिटी बनाने की भी तैयारी है। प्रदेश के संस्कृति मंत्री अमरजीत भगत ने बताया कि इस नीति में राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार पाने वाली फिल्मों को प्रोत्साहित करने का भी प्रावधान है। फिल्म नीति बनने से छत्तीसगढ़ में सिनेमा उद्योग से जुड़े लोगों को बहुत ज्यादा फायदा होगा। छत्तीसगढ़ी कला, संस्कृति और पर्यटन को देश दुनिया में नई पहचान मिलेगी। छत्तीसगढ़ में बनी किसी छत्तीसगढ़ी फिल्म पर 5 करोड़ का खर्च हुआ है तो सरकार 1 करोड़ 65 लाख रुपए की सहायता देगी।
अंबिकापुर में हाथियों ने स्कूटी सवार परिवार की जान ले ली। हाथियों ने युवक को कुचल दिया, वहीं पत्नी और 4 साल के बेटे को फुटबॉल की तरह 100 मीटर दूर फेंक दिया। घटना में तीनों की मौके पर ही मौत हो गई है। ये घटना उदयपुर क्षेत्र की है। कुन्नी निवासी गौतम दास अपनी पत्नी रीना दास और 4 साल के बेटे युवराज के साथ स्कूटी से उदयपुर गया था। वहां माइक्रो फाइनेंस कंपनी से 30,000 रुपए निकालने के बाद तीनों बुधवार रात गांव लौट रहे थे। इसी दौरान अलकापुरी से मोहनपुर चौक के पास रास्ते में खड़े हाथियों ने स्कूटी सवार परिवार पर हमला कर दिया। हाथियों ने महिला और बच्चे को उछालकर दूर फेंक दिया और गौतम को कुचल दिया। हाथियों के हमले में परिवार की मौत से ग्रामीण भड़क गए। हालांकि उन्हें शांत करते हुए जिला पंचायत सदस्य राजनाथ ने लोगों को समझाइश दी और हाथियों से दूर रहने की सलाह दी है। इसके बाद भी दहशत के चलते ग्रामीण सारी रात आग जलाकर वहीं बैठे रहे। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बने रहिए db live के साथ। नमस्कार।